गुजरात के वलसाड में तूफानी बारिश सूरत में पेड़ किरा देने वाली बारिश महराश्ट के बीड में आस्मानी विजली बनी आप गुजरात और महराश्ट के कुछ हिस्सों में कल हुई बारिश लोगों के लिए मुसीबत बगर आई गुजरात के वलसाड में कल हुई बारिश की तस्वीर है ये इतनी तेज बारिश हो रही थी मानो कोई तूफान आया भारी बारिश से बचने के लिए गाएं भी सुरक्ष ठिकाने की तलाश में तेजी से भाग रही थी वलसाड में भारी बारिश की वज़ा से हुए हाथसे में एक शक्स की मौत हो गई जबकि तीन लोग घायल हो गए अब गुजरात के ही सुरत की तस्वीर देखिए यहां भी तेज बारिश ने मजबूत पेड़ों तक को हिला कर रख दिया जड़ से उखड़ चुके पेड़ों को देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे सुरत के जीडी कोयनका स्कूल के पास पेड़ जड़ से उखड़ गए और इनकी वज़ा से स्कूल की बाउंडरी वाल भी गिर गई हलनकि यहां किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सूरत शेर के दूसरे इलाकों में भी दरजनों पेड़ गिर गए इस कार की छट पर पेड़ गिर गया इस हाथसे में कार में सवार लोग बाल बाल बच गए माराश्ट में भी कल कई इलाकों में जोरदार बारिश हुई यहां बारिश के साथ बिजली गिरने की भी घटनाएं हुई माराश के बीड जिले में बारिश के बाद आस्मानी बिजली गिरने से पांच किसानों की मात हो गई बीड के धारूरू गाउं के किसान खेत में काम कर रहे थे तब ही उन पर बिजली गिरी बीड के अलावा महाराश के सुलापुर, धुले और अपाल घर में भी बिजली गिरने की घटनाएं हुई है ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे बीड काम के लोग एंड एंड खेते हैं देंटे पान ऊतर अटनाएं आपे निएकप रहे थे प्राव में ने करीं